जय माता दी, SARASWATI MATHS में आपका स्वागत है। तो आज जो मैं आपके लिए लेके आया हूँ वो लेके आया हूँ compound interest, चक्रवृद्धि ब्याज का चैप्टर लेके आया हूँ। तो चलो आइए हम वीडियो शुरू करते हैं। आपको पता ही है कि पिछली वीडियो में मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है कि compound interest होता क्या है। मैंने उसमें बताया था, सिंपल इंटरेस्ट की वीडियो में आपको बताया था what is the difference between in simple interest and compound interest, मतलब साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में क्या अंतर है। तो मैंने बताया था कि चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है, ब्याज के ऊपर जो ब्याज लगने की जो प्रोसेस है वो क्या हो जाती है, शुरू हो जाती है। जब ब्याज के ऊपर ब्याज लगने की प्रोसेस शुरू हो जाती है तो उसी को क्या बोलते हैं, compound interest बोलते हैं, चक्रवृद्धि ब्याज बोलते हैं ना। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? अब आपको पता है कि compound interest के क्वेश्चन है तो हमेशा कितनी चीजें होती हैं, पाँच चीजें होती है कि नहीं होती है। पी मतलब क्या होता है, प्रिंसिपल मतलब मूलधन होता है। आर मतलब क्या होता है, रेट होता है मतलब दर होती है। टी मतलब क्या होता है, टाइम होता है मतलब समय होता है। अच्छा, compound interest निकल के आएगा तो मतलब क्या होता है, सी आई compound interest, मतलब इसको हिंदी में बात की जाए तो क्या बोलते हैं, चक्रवृद्धि ब्याज बोलते हैं ना। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? और जो ए होता है वो क्या होता है दोस्तों, अमाउंट होता है, तो इसको हम हिंदी में बोलते हैं मिश्र धन बोलते हैं। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो हमेशा ये मतलब तीन चीजें मतलब पाँच चीजें होती है। अब compound interest काम कैसे करता है थोड़ा सा समझते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपको रेट दिया दस परसेंट और आपको टाइम दे दिया है दो साल। कितना दे दिया टाइम, कितना दे दिया दोस्तों, दो साल दे दिया है। और आपको दो साल टाइम दे दिया और मानो कि आपके पास प्रिंसिपल दे दिया है मानो दो सौ रुपया। वो आपसे जानना चाहता है कि कितना ब्याज लगेगा। तो देखो कैसे काम करता है ये, मतलब जब भी याद रखना, आप याद रखना कि compound interest के ना दो टाइप के क्वेश्चन होते हैं हमेशा के। आज जो हमारा पार्ट वन है तो इसमें आज हम क्या सीखेंगे, टाइप वन के क्वेश्चन लगाएँगे। तो compound interest के जब भी क्वेश्चन आते हैं वो हमेशा दो टाइप के होते हैं, मेरा ऐसा मानना है। कैसे, अब देखो रेट और टाइम दिए होंगे, याद रखना रेट और टाइम दिए होंगे, अगर ये दोनों दिए होंगे ना तो आपने समझ आना ये क्वेश्चन किसका है, टाइप वन का क्वेश्चन है। अगर रेट मिसिंग होगा, अगर रेट नहीं दिया होगा या टाइम नहीं दिया होगा या दोनों नहीं दिए होंगे, है ना, रेट नहीं दिया होगा, टाइम नहीं दिया होगा या दोनों नहीं दिए होंगे, तो आपने समझ आना है ये जो क्वेश्चन है वो टाइप टू का क्वेश्चन है। किसका क्वेश्चन है दोस्तों, टाइप टू का क्वेश्चन है, जिसमें रेट और टाइम नहीं दिए होंगे। अच्छा, टाइप वन का क्वेश्चन क्या होगा, जिसमें रेट और टाइम दिए होंगे ना, तो वो क्वेश्चन किसका बन जाता है दोस्तों, टाइप वन का क्वेश्चन बन जाता है। क्लियर हो गया कि नहीं है? तो आज जो हमारा जो ये पार्ट वन रहेगा तो इसमें हम टाइप वन के ही क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करेंगे कि कैसे लगाएँ। अब देखो क्वेश्चन करने से पहले आपको थोड़ा सा मतलब समझना पड़ेगा कि compound interest काम कैसे करता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके पास कुछ पैसा है, मानो आपके पास कुछ पैसा है, पी है, इस पे क्या लगेगी, दस परसेंट के लगेगी रेट लगेगी। तो मानो कुछ दस परसेंट रेट लग गई, तो हम पी को मान लेते हैं कि मानो कि आपको स्टार्टिंग में कितना पैसा, सौ रुपया है। अब दस रुपये क्या लगेगा उसमें एक साल का, अब पर एनुअल होती है रेट हमेशा, तो एक साल का ब्याज बन जाएगा। तो सौ का दस परसेंट कितना होता है, दस रुपये ब्याज बन जाएगा। तो आपके पास जो पैसा है वो कितना बन जाएगा, एक सौ दस रुपये बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा।
है ना। प्रिंसिपल तो सौ रुपया था ही था और ब्याज भी जुड़ गया, तो आपके पास कितना पैसा बन गया, एक सौ दस रुपये बन गया। अब दो साल दिए तो अगले साल किस पर ब्याज लगेगा, अगले साल किस पे लगेगा, एक सौ दस के ऊपर लगेगा। तो एक सौ दस के ऊपर दस परसेंट लगा अगले साल, तो एक सौ दस का दस परसेंट होता है ग्यारह रुपये ब्याज। तो अब आपके पास कितना पैसा बन जाएगा, अब आपके पास कितना पैसा बन जाएगा, एक सौ इक्कीस रुपये बन जाएगा। तो मुझे बताओ कि अगला जो तीसरा साल होगा तो तीसरा साल किस पर ब्याज लगेगा बताओ। तो तीसरा साल इस पर लगेगा ना, तो उस पर भी दस परसेंट लगेगा, तीसरे साल इस पर ही ब्याज लगेगा। तो एक सौ इक्कीस का दस परसेंट कितना होता है, बारह पॉइंट एक होता है, तो इस पर ब्याज लगेगा। तो ये कितना हो जाएगा, लगभग एक सौ तैंतीस पॉइंट एक परसेंट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। तो मुझे बताओ चौथे साल किस पर ब्याज लगेगा, चौथे साल एक सौ तैंतीस पॉइंट एक पर, पर लगेगा। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। तो मतलब मैं ये समझ गया कि जो compound interest है वो हमेशा किस पर चलता है, पैटर्न पर चलता है। किस पर चलता है, हमेशा पैटर्न पर। आपके पास कुछ पैसा है उस पर कुछ ब्याज बनेगा तो अगले साल ब्याज समेत प्रिंसिपल जो भी मूलधन होगा मिलकर उस पर लगेगा। क्लियर हो गया। स्टार्टिंग में सौ रुपया था तो आप पे दस परसेंट ब्याज लगा तो दस रुपये ब्याज बना, तो आपके पास कितना पैसा बन गया, एक सौ दस रुपये बन गया। अब किस पे, दूसरे साल किस पे लगा, एक सौ दस के ऊपर, ना कि सौ रुपये के ऊपर लगा। अगर सौ रुपये के ऊपर ही लगता तो वो सिंपल इंटरेस्ट होता। तो ब्याज के ऊपर जो ब्याज लगने की प्रोसेस शुरू हो जाती है उसी को क्या बोला जाता है, compound interest बोला जाता है। क्लियर हो गया। अब जो स्टार्टिंग का पैसा होता है नेचुरल, अब वो क्या होगा, आपका प्रिंसिपल होगा कि नहीं होगा। और लास्ट का जो भी अगर तीन साल के बाद देखा जाए तो तीन साल के बाद कितना पैसा बन जाएगा आपके पास, देखा जाए दस परसेंट की रेट हो तो तीन साल के बाद आपके पास जो अमाउंट है मिश्रधन है वो हो जाएगा एक हज़ार, मतलब एक सौ तैंतीस पॉइंट एक हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। क्लियर होगा। तो ये क्या आ जाती है, लास्ट वाली जो वैल्यू होती है वो हमेशा क्या बन जाता है, अमाउंट बन जाता है। अगर इन दोनों को अगर मैं माइनस कर दूं तो ये क्या आ जाता है, हमेशा compound interest आएगा। ये क्या आएगा, हमेशा चक्रवृद्धि ब्याज आएगा, compound interest आएगा। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। अगर यही पैसा मैं दो साल तक रखता तो मेरा प्रिंसिपल क्या होता, सौ होता, तो मेरा जो अमाउंट होता वो कितना होता, एक सौ इक्कीस होता, अगर मैं दो साल तक इस पैसे को रखता। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। मतलब देखा जाए तो जब भी आपको रेट और टाइम दिए होंगे तो आपने समझ आना ये क्वेश्चन किसका है दोस्तों, टाइप वन का क्वेश्चन है। और जब टाइप वन का क्वेश्चन बनेगा तो आपको अपने तरीके से सोचना है। आपको तो पहली और लास्ट वैल्यू से मतलब है कि नहीं है। देखा जाए तो आपको किसका मतलब है, पहली और लास्ट वैल्यू से मतलब है कि नहीं। तो जब भी compound interest के क्वेश्चन आए तो बस ऐसे पैटर्न फॉलो करना आपने, मतलब ऐसे बॉक्स बना लेने कि दो साल का दिया हुआ, मान लेते दो साल का दिया हुआ है तो पहले साल दस परसेंट लग रहा है तो दूसरे साल भी कितना लग रहा है, दस परसेंट लग रहा है। तो आपने, आपको तो पहली और लास्ट वैल्यू से मतलब है ना, पहली वैल्यू आ जाएगी तो प्रिंसिपल होगा, लास्ट वैल्यू आ जाएगी तो क्या होगा, अमाउंट होगा। जब भी रेट और टाइम दिए होंगे तो आपने बस यही पैटर्न फॉलो करना है बस, और कुछ नहीं सोचना है। तो देखो सौ से कितना हो जाएगा बताओ, एक सौ दस हो जाएगा, हमेशा रेशियो बना देनी है। ये सौ से कितना हो जाएगा बोला, एक सौ दस हो जाएगा कि नहीं होगा, तो जीरो से जीरो काटी तो दस से कितना हो गया बोलो ग्यारह, ये भी जीरो से जीरो काटी तो दस से कितना हो गया ग्यारह, तो आपस में मल्टीप्लाई करो तो मतलब स्टार्टिंग में आपके पास कितना पैसा था, सौ रुपया था, और सब कुछ करने के बाद दो साल में कितना पैसा हो गया, एक सौ इक्कीस रुपये हो गया। तो प्रिंसिपल स्टार्टिंग का पैसा सौ था, आपके पास अमाउंट कितना हो गया एक सौ इक्कीस, मतलब कितना ब्याज लिया मैंने compound interest, compound interest कितना लिया मैंने, इक्कीस रुपये लिया। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया।
तो जब भी आपको रेट और टाइम दिए होंगे तो आपने समझ आना ये जो क्वेश्चन है किसका क्वेश्चन है दोस्तों, टाइप वन का क्वेश्चन है। तो ये हमेशा किस पर चलते हैं दोस्तों, पैटर्न पे चलते हैं। किस पे, किस पे चलते हैं दोस्तों, पैटर्न पे चलते हैं, ठीक है। तो पैटर्न कौन सा लगाना, हमेशा ये वाला पैटर्न लगाना आपने। आपको तो पहली और लास्ट वैल्यू से मतलब है, तो हमेशा ऐसे सॉल्व करना है आपको। क्लियर हो गया। और हो सके तो एक से लेकर तीस तक के ना स्क्वेयर याद कर लेना, एक से लेकर तीस तक के ना क्या कर लेना याद, स्क्वेयर याद कर लेना, वर्ग याद कर लेना, आपको हो, पता होने चाहिए। अगर ये वर्ग पता होंगे तो बड़ा आसान हो जाएगा। जैसे इक्कीस का स्क्वायर होता है चार सौ इकतालीस, बाईस का स्क्वायर होता है दोस्तों चार सौ चौरासी, जैसे तेईस का स्क्वायर होता है पाँच सौ उनतीस। अगर ये याद होंगे ना आपको तो इससे आसान चैप्टर तो कोई हो ही नहीं सकता। देखो चलो आइए क्वेश्चन लगाते हैं, मैं कंफ्यूज नहीं करना चाहता हूँ, क्वेश्चन लगाते हैं तो आप समझ जाओगे। देखो क्वेश्चन समझते हैं। देखो पहला क्वेश्चन आ गया हमसे, क्या बोल रहा है, what will be the compound interest. हमसे compound interest पूछ रहा on the sum of the rupees. हमें सम दे दिया, सम मींस प्रिंसिपल दे दिया, तो क्या इसके साथ टच करना है, बिल्कुल नहीं करना। आगे बढ़ते हैं, at the rate of five percent rate दी हुई है फाइव परसेंट और टाइम कितना दिया, दो साल दिया। बोले पाँच परसेंट वार्षिक दर से दो वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा और प्रिंसिपल कितना दे दिया, आठ हजार दे दिया। तो मुझे पता है कि प्रिंसिपल कितना दे दिया, आठ हजार दे दिया, मैं आठ हजार लिख देता हूँ। रेट कितनी दे दी बोलो, दर कितनी दे दी, पाँच परसेंट दे दी है। अच्छा टाइम कितना दे दिया बताओ, टाइम दे दिया दो वर्ष दे दिया है। और आपसे क्या जानना चाहता है, चक्रवृद्धि ब्याज जानना चाहता है। तो नेचुरल रेट और टाइम दिए हुए ना, ये अगर ये दोनों दिए हुए ना तो आपने समझ आना ये क्वेश्चन किसका है, टाइप वन का क्वेश्चन है। तो चलो आइए सोचते हैं कैसे बनेगा। तो आपके पास कुछ पैसा होगा, हमेशा ऐसे ही करना जब भी टाइप वन का क्वेश्चन बने। तो पाँच परसेंट का ब्याज लगा होगा, फिर कुछ पैसा बना होगा, फिर से कितना लगा होगा, पाँच परसेंट लगा होगा कि नहीं लगा होगा। तो मतलब कितना हो जाएगा बताओ, पाँच परसेंट सौ से होगा, सौ से कितना हो जाएगा, एक सौ पाँच हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। बस रेशियो बना लेने। तो दूसरे साल भी कितना हो जाएगा, सौ से कितना हो जाएगा, एक सौ पाँच हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। अब रेशियो बनाते देखो, पाँच से कट रहा, फाइव टू जा टेन जीरो, फाइव टू जा टेन, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन जीरो और फाइव टू जा टेन वन आ गया। तो इसको एक दूसरे से नीचे लिखना, बीस से कितना हो गया इक्कीस, बीस से कितना हो गया बोलो इक्कीस। अब देखो, अब देखो ट्वेंटी ट्वेंटी जा, देखो ट्वेंटी का स्क्वायर आ गया ना, तो आपको स्क्वायर याद होंगे तो क्वेश्चन बन जाएगा। ट्वेंटी ट्वेंटी होते हैं four hundred, twenty one, twenty one into one twenty one, मतलब ट्वेंटी वन का स्क्वायर, ट्वेंटी वन का स्क्वायर होता है चार सौ इकतालीस। तो बस हमेशा जब भी टाइप वन का क्वेश्चन बनेगा आपको हमेशा ऐसे ही करना है, बस रेट और टाइम दिया। तो ये स्टार्टिंग का क्या आ जाता है आपका मुताबिक प्रिंसिपल आ जाता है। अच्छा आपके पास चार सौ रुपया था और ये लास्ट वाली जो वैल्यू आ जाएगी वो क्या आ जाएगा दोस्तों, अमाउंट आ जाएगा। अच्छा दो साल के बाद वो पैसा कितना हो गया, चार सौ इकतालीस हो गया। और आपके पास जो चक्रवृद्धि ब्याज बन गया वो कितना बन गया, इकतालीस रुपया बन गया। मतलब क्या जो compound interest आया वो कितना आया दोस्तों, फोर्टी वन आ गया। क्लियर हो गया। ये होता है आपका पहला स्टेप होता है। पहले स्टेप मैंने जैसे परसेंटेज रेशियो करवाई वैसे इन क्वेश्चनों को आपको करना है।
मतलब आपके पास चार सौ रुपया था, सब कुछ करने के बाद आप घर को कितना पैसा लेके गए, चार सौ इकतालीस पैसा लेके गए, और आपका चक्रवृद्धि ब्याज कितना बना, फोर्टी वन बना। क्लियर हो गया। अब स्टेप टू फॉलो करते हैं, किसका डाटा दिया हो। देखो आपको प्रिंसिपल का डाटा दिया हुआ कि नहीं दिया हुआ, तो देखा जाए आपको चार सौ का डाटा दिया हुआ कि नहीं दिया हुआ है। सर हाँ बिल्कुल चार सौ का डाटा दिया हुआ है। क्लियर हो गया कि नहीं हुआ। और आपसे किसका डाटा पूछ रहा है, compound interest, मतलब इकतालीस का डाटा पूछ रहा है कि नहीं पूछ रहा है। तो बस मैंने आपको सिखाया हुआ है, चार सौ का डाटा दिया, प्रिंसिपल का डाटा दिया, तो चार सौ कहाँ आएगा नीचे, और इकतालीस का डाटा पूछा तो मल्टीप्लाई कर दूंगा, फोर्टी वन कर दूंगा। दो जीरो से दो जीरो, चार से काटा कितना आ गया बीस, और इनको मल्टीप्लाई किया तो आंसर कितना आ गया बोलो, आठ सौ बीस आ गया। तो मतलब इसका जो चक्रवृद्धि ब्याज बनेगा वो कितना बनेगा, ऑप्शन है A the right answer. Clear हो गया कि नहीं हो गया। तो जब भी आपको रेट और टाइम दिए होंगे तो आपने समझ आना ये टाइप वन का क्वेश्चन बनता है। जब टाइप वन का क्वेश्चन बनेगा तो आप सोच पाओगे, आप सोच पाओगे तो प्रिंसिपल आ जाएगा, अमाउंट आ जाएगा और चक्रवृद्धि भी आ जाएगा, और जो भी न्यूमेरिकल वैल्यू दी उसके साथ कंपैरिजन करना आपका बड़ा आसानी से आंसर आ जाएगा। अभी करते हैं नेक्स्ट सवाल, करते हैं नेक्स्ट सवाल क्या बोल रहा है देखो। नेक्स्ट सवाल बोल रहा है a certain sum of the amount to, देखो अमाउंट टू, अमाउंट दे दिया हमारे पास, अमाउंट मतलब मिश्र धन दे दिया है। क्लियर हो गया। अब पर हमें तो फोकस करना है कि टाइप वन है कि टाइप टू है। देखो दो साल में दस परसेंट मतलब प्रिंसिपल, और आपसे पूछा compound interest पर काम है, और सम पूछा, सम मतलब प्रिंसिपल पूछा हुआ, आपसे प्रिंसिपल पूछ रहा है। अच्छा रेट दे दिए, कितना दे दिया, दस परसेंट दे दिया। अच्छा टाइम कितना दे दिया बताओ, टाइम दे दिया दो साल दे दिया है, और compound interest नहीं दिया, अमाउंट दे दिया आपके पर। मैं घर को कितना पैसा लेके जाता हूँ, दो हज़ार दो सौ बीस। मैंने क्या बोला, आपने कुछ नहीं देखना, आपने क्या देखना, रेट और टाइम देखना। दोनों रेट और टाइम दिए तो टाइप वन का क्वेश्चन बन गया। जब टाइप वन का क्वेश्चन बन गया तो मतलब आप सोच सकते हो, क्या सोच सकते हो कि कुछ पैसा है इस पे दस परसेंट लगा, अच्छा कुछ पैसा इस पे दस परसेंट लगा और कुछ पैसा बन गया। आपको तो पहले और लास्ट वैल्यू से मतलब है, क्योंकि पहला होता है प्रिंसिपल, लास्ट वाला होता है अमाउंट। तो कितना हो गया, सौ से कितना हो गया, एक सौ दस हो गया। ये भी बढ़ा तो सौ से कितना हो गया, एक सौ दस हो गया। जीरो से जीरो काटी, जीरो से जीरो काटी, तो फिर काटता हूँ दस से कितना हो गया ग्यारह, दस से कितना हो गया ग्यारह, और मल्टीप्लाई किया तो कितना हो गया हंड्रेड, और मल्टीप्लाई किया कितना हो गया एक सौ इक्कीस हो गया। तो आपके मुताबिक जो प्रिंसिपल आ गया वो कितना आ गया, सौ आ गया। आपके मुताबिक जो अमाउंट आ गया वो कितना आ गया, एक सौ इक्कीस आ गया। तो आपके मुताबिक जो चक्रवृद्धि ब्याज आ गया वो कितना आ गया, इक्कीस आ गया। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। हर बार आपसे जो मर्जी न्यूमेरिकल वैल्यू पूछी हो, आपसे अमाउंट की वैल्यू दी हो या चक्रवृद्धि ब्याज पूछा हो, compound interest पूछा हो, प्रिंसिपल पूछा हो, जो मर्जी पूछा हो, आपको जब रेट और टाइम दे दिया है ना तो आपने समझ आना ये क्वेश्चन किसका है, ये जो क्वेश्चन है वो टाइप वन का क्वेश्चन है। क्लियर होगा। और हमेशा अप्रोच क्या रहेगी, सेम रहेगी। अब देखो किसका डाटा दिया, खुद बोल दो। अब देखो अमाउंट का डाटा दिया हुआ कि नहीं दिया, दिया हुआ, तो आपके मुताबिक अमाउंट कितना एक सौ इक्कीस।
अच्छा 121 का डाटा दे दिया है, जब 121 का डाटा ये दे दिया है, क्लियर हो गया। और आपसे क्या पूछ रहा है, प्रिंसिपल, मतलब 100 का डाटा जानना चाहता है, मतलब 100 का डाटा वो आपसे पूछना चाहता है। तो 121 का डाटा दे दिया, जब भी किसी का डाटा पूछा जाता है उसे क्या लिखा जाता है नीचे, और 100 का डाटा पूछा तो मल्टीप्लाई के कर दिया 100 कर दिया। 121 से एक आटा कितना आ गया, 20 आ गया, दो गुना लग रहा, तो आपके मुताबिक जो प्रिंसिपल होगा वो कितना होगा, 2000 होगा। तो इसका जो सही आंसर आया वो आया option B is the right answer. Clear हुआ कि नहीं हुआ? तो इस क्वेश्चन को आपने ऐसे सॉल्व करना था, ठीक है। मैं, मैं आपको ये सिखा रहा हूँ, जब आपको पता लग गया टाइप वन का क्वेश्चन है, न्यूमेरिकल वैल्यू की तरफ देखना भी नहीं है, आपने हमेशा क्या करना है, रेट और टाइम को देखना है। टाइप वन का क्वेश्चन है, बस ऐसे ही सॉल्व होगा, मन में कुछ भी द्वंद पैदा नहीं करना है, ठीक है। तो अभी लेते हैं नेक्स्ट सवाल लेते हैं। देखो नेक्स्ट सवाल में क्या बोल रहा है कि एक निश्चित राशि पर तीन साल, तीन साल दे दिया, टाइम दे दिया है, एक हजार छियानवे रुपये चक्रवृद्धि ब्याज मिलता है, मतलब चक्रवृद्धि ब्याज दे दिया आपके पास, और दस परसेंट सालाना होता है, तो मतलब रेट दे दिया। तो देखो, और आपसे राशि क्या है, मतलब प्रिंसिपल पूछ रहा है, सम क्या है, what is the sum, sum पूछ रहा है। तो आपके पास जो रेट दे दी है वो कितनी दे दी है, दस परसेंट दे दी है। आपके पास जो टाइम है वो कितना दोस्तों, तीन वर्ष दे दिया, टाइम कितना दे दिया, तीन वर्ष दे दिया है। और आपको चक्रवृद्धि ब्याज दे दिया, सी आई कितना दे दिया बोलो, एक हजार नौ सौ छियासी रुपये के दे दिया, चक्रवृद्धि ब्याज दे दिया है। तो मुझे पता है जब रेट और टाइम दिए होंगे तो वो क्वेश्चन किसका बन जाता है, टाइप वन का क्वेश्चन बन जाता है। मुझे न्यूमेरिकल वैल्यू की तरफ देखना ही नहीं है, कुछ भी, कुछ भी दिए हो न्यूमेरिकल वैल्यू मुझे फर्क नहीं पड़ता है। जब रेट और टाइम दे दिए तो टाइप वन का क्वेश्चन है, और टाइप वन का क्वेश्चन बन जाए तो हमेशा क्या अप्लाई करते हैं हम, ये देखो एक साल का, ये दो साल, तीन साल दे दिए तो तीन साल बढ़ा लीजिए, ठीक है। तो रेट होता है साल का ब्याज, दस साल का दस परसेंट लगेगा, फिर से दस परसेंट लगेगा, फिर से दस परसेंट लगेगा। आपको तो पहली और लास्ट वैल्यू से मतलब है। तो कैसे होगा बताओ, सौ से कितना हो जाएगा एक सौ दस, तो ये जीरो से जीरो काटी तो दस से कितना हो जाएगा ग्यारह, तो दूसरे साल भी कितना हो जाएगा दस से कितना हो जाएगा ग्यारह, और तीसरे साल भी कितना हो जाएगा दस से कितना हो जाएगा ग्यारह हो जाएगा। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो दस का क्यूब कितना होता है हजार होता है, और ग्यारह का क्यूब भी याद कर लो एक हज़ार तीन सौ कितना होता है इकतीस होता है। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो आपके मुताबिक जो प्रिंसिपल आ गया वो कितना आ गया बताओ, तो आपके मुताबिक प्रिंसिपल कितना आ गया हजार आ गया, और आपके मुताबिक जो अमाउंट आ गया वो कितना आ गया एक हज़ार तीन सौ इकतीस आ गया, और आपके मुताबिक जो चक्रवृद्धि ब्याज आ गया वो कितना आ गया तीन सौ इकतीस आ गया। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया, समझ आया कि नहीं आया? तो आपके मुताबिक प्रिंसिपल कितना आ गया हज़ार आ गया, आपके मुताबिक जो अमाउंट आ गया एक हज़ार तीन सौ इकतीस आ गया, और आपके मुताबिक चक्रवृद्धि ब्याज कितना आ गया तीन सौ, तीन सौ इकतीस आ गया। अब देखो आपको किसका डाटा दिया हुआ, खुद समझो, आपको compound interest का डाटा दिया, मतलब चक्रवृद्धि ब्याज का डाटा दिया, तो मतलब तीन सौ इकतीस का डाटा दिया हुआ कि नहीं दिया हुआ है? तो तीन सौ इकतीस का डाटा क्या दे दिया एक हज़ार नौ सौ कितना दे दिया छियासी दे दिया। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? और आपसे किसका डाटा जानना चाहता है, प्रिंसिपल जानना चाहता है कि नहीं जानना चाहता है? तो जब भी किसी का डाटा दिया उसे क्या लिखते हैं नीचे, तो तीन सौ इकतीस का आ गया बोलो नीचे आ गया, और आपसे प्रिंसिपल पूछ रहा मतलब हजार का डाटा पूछ रहा तो गुणा क्या कर दिया आपने हज़ार कर दिया। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो तीन सौ इकतीस का ये सामने लग रहा है, इसके छः गुना है भाई, छः से मल्टीप्लाई कर देना, और छः और हज़ार कितना होता है दोस्तों, छः हज़ार होते हैं। तो मतलब जो प्रिंसिपल आ गया वो कितना आ गया, छः हज़ार आ गया। तो हमारा जो सही आंसर आया वो क्या आया, option A is the right answer. Clear हो गया कि नहीं हो गया? तो मतलब आप क्या सीखने को मिला, आपको ये सीखने को मिला कि मतलब क्या कि न्यूमेरिकल वैल्यू कुछ भी दी हो, जब रेट और टाइम दे दिए तो मतलब वो क्वेश्चन किसका होता है दोस्तों, रेट और टाइम दे दिए तो आपने समझ आना ये क्वेश्चन किसका होता है, हमेशा टाइप वन का क्वेश्चन होता है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? मैंने पूरी कोशिश की कि आपको अच्छे से समझ आ जाए। अभी करते हैं नेक्स्ट सवाल करते हैं। नेक्स्ट सवाल क्या होता है थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। देखो आज हमारे टाइप वन के ही क्वेश्चन होंगे, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के, ताकि आपका थोड़ा डर दूर हो जाए इन क्वेश्चनों में। देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, what will be the compound interest. आपको compound interest निकालना और प्रिंसिपल दे दिया। देखो प्रिंसिपल दे दिया तो प्रिंसिपल कितना दे दिया आपके पास, बारह अस्सी दे दिया। अच्छा रेट, अब देखो रेट आपको दे दिया साढ़े बारह परसेंट। अब क्या करेंगे आप, अब देखो आप बोलोगे हम फंस जाएंगे। और टाइम कितना दे दिया, टाइम कितना दे दिया दोस्तों, दो साल दे दिया। टाइम कितना दे दिया, दो साल दे दिया। और आपसे क्या जानना चाहता है, आपसे जानना चाहता है चक्रवृद्धि ब्याज जानना चाहता है, मतलब compound interest जानना चाहता है। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? अब देखो रेट और टाइम दोनों दिए हैं तो आप समझ गए कि क्वेश्चन किसका है। बोलो ये क्वेश्चन किसका है, टाइप वन का क्वेश्चन है कि नहीं है। तो बस मतलब कुछ पैसा था उस पर कितना परसेंट लगा, देखो कुछ भी दिया हो कोई मतलब नहीं है। देखो बारह परसेंट लगा, फिर कुछ पैसा बना और उस पर फिर से कितना लगा, बोलो बारह परसेंट लगा कि नहीं लगा। तो आपको तो पहली और लास्ट वैल्यू चाहिए ना कि प्रिंसिपल होगा तो अमाउंट हो जाएगा ना। अब देखो साढ़े बारह परसेंट होगा तो साढ़े बारह परसेंट को आप कैसे लिख सकते हो, देखो आप ऐसे लिख सकते हो, इसको मल्टीप्लाई करते हैं प्लस करते हैं तो क्या लिख सकते हो, पच्चीस बटा क्या लिख सकते हो, दो लिख सकते हो। क्लियर हो गया, परसेंट आ गया। अब जैसे मैं बोल रहा कि दस परसेंट, तो आप सीधा बोल दे रहे हैं कि सौ का दस परसेंट कितना होता है, बोलो दस होता कि नहीं होता, क्योंकि दस परसेंट को क्या लिख सकते हो, दस बटा सौ, सौ से सौ काटा तो कितना आ गया, दस आ गया। परंतु अब मैं अगर सौ मानूंगा, फॉर एग्जांपल अगर मैं सौ मानूंगा तो मैं लिखूंगा कि सौ का पच्चीस बटा दो परसेंट कितना होता है, तो पच्चीस बटा दो आ जाएगा, परसेंटेज आती तो सौ का आ जाता नीचे। तो देखो सौ से तो सौ कट गया, पर देखो यहाँ पर टू आ गया, देखो टू आ गया, टू आ गया तो मतलब काटेंगे तो कितना आ जाएगा, साढ़े बारह ही आएगा। तो मतलब साढ़े बारह परसेंट है तो सौ का साढ़े बारह कितना होता है, साढ़े बारह होता है। परंतु जब आप रेशियो बनाओगे तो साढ़े बारह कैसे लिखोगे, तो आपको तो ऐसे लिखना पड़ेगा, आपको लिखना पड़ेगा साढ़े बारह तो सौ से कितना हो जाएगा, एक सौ बारह पॉइंट पाँच हो जाएगा। फिर इसकी रेशियो बनानी पड़ेगी कि नहीं बनानी पड़ेगी, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा ना। तो जब भी आपको ऐसा समथिंग आ जाए और आपको लगे कि हम क्या करें कि क्या माने सर, है ना, तो इन क्वेश्चनों को करना कैसे, तो थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो सौ नहीं मानना है आपको, जब भी ऐसे साढ़े बारह आ गया ना तो नीचे जो लिखा होता है ना, नीचे देखो साढ़े बारह के नीचे के लिखा हुआ टू लिखा हुआ, तो क्योंकि ये टू ही तंग कर रहा है ना हमें, तो आपने सौ नहीं मानना, आपने दो सौ मान लेना है। क्या मान लेना, हमेशा दो सौ। अगर थ्री लिखा होता नीचे तो तीन सौ मान लेना है। तो मतलब आपके पास कितना था, दो सौ था, दो सौ का पच्चीस बटा दो परसेंट, परसेंटेज आती है सौ का आता है, तो दो सौ से दो सौ कट गया तो कितना बढ़ गया दोस्तों, पच्चीस बढ़ गया। तो मतलब आपके पास कितना पैसा था, आपके पास दो सौ रुपया था, तो दो सौ पैसे से दो सौ पच्चीस, पच्चीस रुपये बढ़ गया, तो आपके पास कितना पैसा बन गया, दो सौ पच्चीस बन गया। तो यहाँ पर दो सौ था तो ये भी कितना बन जाएगा, दो सौ पच्चीस बन जाएगा। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? मैंने बोला कि ट्वेंटी फाइव का टेबल याद कर लो, तो ट्वेंटी फाइव टेबल से कट रही है सामने, तो रेशियो बन जाएगी। तो एट रेशियो कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। ये एट रेशियो कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। देखो आजकल ना रेशियो मेथड है, तो मैंने आपको रेशियो में ज़्यादा कन्फ्यूज़ नहीं किया है। बड़े कुछ मतलब होते हैं कि मैं जैसे साढ़े बारह परसेंट को एक बटा आठ भी बोल सकता था, फिर मैं बोल सकता था कि आठ से एक बढ़ गया तो नौ हो गया, कुछ समथिंग ऐसा कुछ बोल सकता, पर आप कन्फ्यूज़ होना नहीं चाहिए। मैं आपको रखना चाहता हूँ सिंपल साधारण, कि आपको कन्फ्यूज़न ना हो, है ना, ठीक है। अब देखो हो गया तो आप क्या लिखोगे, आठ से कितना हो गया, नौ हो गया, आठ से कितना हो गया, नौ हो गया, मल्टीप्लाई किए तो कितना हो गया बोलो, चौंसठ हो गया, मल्टीप्लाई किए तो कितना हो गया, इक्यासी हो गया। तो आपके मुताबिक प्रिंसिपल कितना आ गया बोलो, चौंसठ आ गया। आपके मुताबिक अमाउंट कितना आ गया, एटी वन आ गया। और आपके मुताबिक जो compound interest है वो कितना आ गया बताओ, माइनस किया तो ग्यारह में से चार गए, कितना बचते हैं सात, सात में से तो चक्र मतलब compound interest कितना आ गया आपके पास, सत्रह आ गया। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया, समझ आया कि नहीं आया? तो इस तरह आपको क्या करना है, क्वेश्चनों को क्रैक करना पड़ेगा, तो ही क्वेश्चन क्या होंगे, क्रैक होंगे। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो एक बार फिर से देख लेते हैं, ग्यारह में से नाइन नाइन के एटी वन, एटी एट सिक्सटी फोर, ग्यारह में से चार गए कितना से सात, सात में से सत्रह आ गया। अब देखो किसका डाटा दिया, प्रिंसिपल का डाटा दिया, तो आपके मुताबिक प्रिंसिपल कितना, चौंसठ, तो चौंसठ का डाटा क्या दे दिया बोलो, एक हज़ार अट्ठाईस मतलब दो सौ अस्सी दे दिया। जब भी जिसका डाटा दिया उसे कहाँ लिखते हैं नीचे, तो ये कहाँ लिखा दोस्तों नीचे। और आपसे पूछा कंपाउंड मतलब सत्रह का डाटा पूछा, तो मल्टीप्लाई क्या कर देना आपने, सत्रह कर देना। चौंसठ से काटा कितना आ गया दोस्तों, डबल है ये सामने लग रहा है बीस और बीस सत्रह से मल्टीप्लाई किया तो आपका जो compound interest आएगा वो तीन सौ चालीस आएगा। तो यहाँ पर एक्चुअली जो आंसर है वो ऑप्शन ई होगा, तो आंसर कितना होगा इसका, तीन सौ चालीस होगा। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया, क्योंकि ऑप्शन में डाला हुआ है तो पर इसका जो सही आंसर है वो कितना है दोस्तों, तीन सौ चालीस है। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो इस तरह क्या करना था, इस क्वेश्चन को क्या करना था आपको सॉल्व करना था। जब भी जिसका डाटा चौंसठ का डाटा दिया हुआ है तो आपको पता लग गया जब भी रेट और टाइम दिए होंगे तो आपको सेम अप्रोच इस्तेमाल करनी हो। देखो दो आ जाए तो सौ नहीं मानना, क्योंकि दो तंग करेगा फिर पॉइंट में आएगा तो आपको घबराहट हो जाएगी आपको। तो हमेशा क्या करना आपने जो नीचे लिखा होगा उसको मान लीजिए और उसकी परसेंटेज बना लीजिए, कितना बड़ा पच्चीस बड़ा तो दो सौ पच्चीस हो जाएगा। क्लियर हो गया कि नहीं? और हमेशा सेम अप्रोच रखना हमेशा, फिर लास्ट में देखना किसका डाटा दिया हुआ है और किसका डाटा निकालना है। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? अभी करते हैं नेक्स्ट सवाल करते हैं। नेक्स्ट सवाल क्या बोल रहा है देखो, देखो नेक्स्ट सवाल जानबूझ के ऐसे दे दिया है। देखो compound interest जानना चाहता है आपसे, आपके पास प्रिंसिपल दे दिया। देखो प्रिंसिपल कितना दे दिया आपके पास, प्रिंसिपल दे दिया छत्तीस हज़ार दे दिया। अच्छा रेट कितनी आ गई, तो रेट आ गई देखो सोलह दो बटा तीन परसेंट आ गई। देखो ये आपकी प्रैक्टिस के लिए दिया, एक्चुअली टाइम कितना दे दिया देखो दो साल दे दिया, और आपसे क्या जानना चाहता है, चक्रवृद्धि ब्याज जानना चाहता है, मतलब चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा। तो देखो अभी करते हैं उसको। देखो आपके पास कुछ पैसा इस पे क्या लगा, सोलह दो बटा तीन परसेंट लगा।
और कुछ पैसा बन गया। और फिर से कितना लगा, सोलह दो बटा तीन परसेंट लगा, कुछ पैसा लगा। आपको तो पहली और लास्ट वैल्यू से मतलब है ना कि पहली वाली प्रिंसिपल होगी, लास्ट वाली अमाउंट होगी। पर देखो सोलह दो बटा तीन है तो इसको एक्चुअली मैं लिख कैसे सकता हूँ बताओ। तो ये मल्टीप्लाई होगा अड़तालीस, ये प्लस हो जाएगा तो पचास, तो पचास बटा कितना आ गया तीन, परसेंटेज अड़तीस सौ का आता नीचे। अब नेचुरल है मुझे वो संख्या माननी पड़ेगी ना, मैं सौ नहीं मांगूंगा, नीचे थ्री है तो मैं तीन सौ मानूंगा, तीन सौ मानी तो तीन सौ से तीन सौ कट गया तो कितना बढ़ा, देखो पचास बढ़ा कि नहीं बढ़ा, तो मैंने तीन सौ मानी है तो तीन सौ से तीन सौ पचास बढ़ा तो कितना हो गया तीन सौ पचास हो गया। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। और ये भी कितना होगा तीन सौ से कितना हो जाएगा तीन सौ पचास हो जाएगा। तो मैंने बड़ा आसान तरीके से बता दिया, नहीं तो प्रोफेशनल बंदे होते हैं वन बटा सिक्स लिखते हैं, एक बढ़ा तो सीधा लिखते हैं सिक्स रेशियो सेवन लिख देते हैं, ठीक है। ये आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता हूँ, बस आप रेशियो बना देखो जीरो से जीरो काटा, फाइव से काटा कितना आ गया सिक्स, और फाइव से काटा काटा क्या सेवन, देखो घूम फिर के वही चीज़ आ गई ना, जीरो से जीरो काटा और सिक्स रेशियो कितना आ जाएगा सेवन। अब चलो बनाते हैं, देखो कैसे लिखेंगे हम, आपको आपको अच्छे से सिखाया हुआ मैंने। अब तो आप प्रोफेशनल बन गए होंगे, आपको लग गया होगा कि रेट और टाइम दिए होंगे ना, जब भी रेट और टाइम दिए होंगे तो क्वेश्चन किसका बन जाता है, वो compound interest का क्वेश्चन बन जाता है। अभी सिंपल रख रहा हूँ, ठीक है, टाइप वन का। पार्ट टू में मैं क्या करवाऊंगा आपको, एक तो टाइप टू के क्वेश्चन कराऊंगा, साथ में हाफ ईयरली क्वार्टरली ऐसे क्वेश्चन भी करवाऊंगा आपको। आज आपने सीखना टाइप वन का क्वेश्चन कर रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कैसे करना। तो सिक्स से कितना हो गया सेवन, सिक्स से कितना हो गया सेवन, मल्टीप्लाई किया तो कितना हो गया थर्टी सिक्स, मल्टीप्लाई किया तो कितना हो गया फोर्टी नाइन। तो आपके मुताबिक प्रिंसिपल कितना है, बोलो आपके मुताबिक प्रिंसिपल छत्तीस है, तो आपके मुताबिक अमाउंट कितना आ गया फोर्टी नाइन आ गया, और माइनस किया तो कितना आ गया फोर्टी नाइन में से कितना गया थ्री नहीं थ्री और कितना आ गया वन आ गया, तो तेरह आ गया। तो आपके मुताबिक जो compound interest आ गया वो कितना आ गया दोस्तों, तेरह आ गया। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। तो आपको किसका डाटा दिया सामने, मतलब छत्तीस का डाटा दिया वो कि नहीं दिया, छत्तीस का डाटा क्या दे दिया, बोलो छत्तीस हज़ार दे दिए कि नहीं दे दिया। तो जब भी जिसका डाटा दिया हो उसे क्या लिखते हैं नीचे छत्तीस नीचे, और तेरह का डाटा पूछा, compound interest पूछा, तेरह से मल्टीप्लाई कर दिया, काट गया तो एक से कर दिया हज़ार आ गया, तो तेरह और हज़ार कितना होते हैं तेरह हज़ार होते हैं। तो compound interest बनेगा तेरह हज़ार बनेगा। तो मतलब क्या, option B is the right answer. Clear हुआ कि नहीं हुआ। तो बड़ा ही आसान सवाल था, हमने बड़ी आसानी से कर लिया ना। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया ना। देखो टाइप वन के क्वेश्चन कर रहे हैं आज हम। अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा है तो वीडियो को जरूर लाइक कर दो, शेयर कर दो, कमेंट कर दो और सब्सक्राइब करना ना भूलना ना। तो अभी कर दो, लाइक कर दो वीडियो अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हो ना, ठीक है। पहले देखते थे काफ़ी स्टूडेंट देखते थे, आजकल थोड़े व्यू भी कम आ रहे हैं क्योंकि कम स्टूडेंट देख रहे हैं ना। तो हो सके यार शेयर श्योर करो, भाई को थोड़ा प्रमोट करो, है ना, ठीक है। अब देखो ये क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर भी देखो आपको प्रिंसिपल दिया, देखो कुछ डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन है ना। देखो प्रिंसिपल कितना दिया, दो हज़ार दिया हुआ है। अच्छा रेट कितनी दे दी है, बोलो दस परसेंट दे दी, एग्री करते हो कि नहीं करते हो। अच्छा टाइम कितना दे दिया आपके पास, टाइम दे दिया आपके पास कितना, एक साल छः महीने। देखो एक साल छः महीने दे दिए, सिक्स मंथ दे दिए। और आपसे क्या जानना चाहता, compound interest जानना चाहता। क्लियर हो गया सर। अब क्या करें, कुछ नहीं करना, रेट और टाइम दिए हैं तो क्वेश्चन किसका बन जाता है, बोलो दोस्तों, क्वेश्चन बन जाता है टाइप वन का। तो बस लो, मतलब देखा जाए तो आपके पास कुछ पैसा है तो ब्याज कब लगता है, एक साल के बाद ही लगता ना, तो एक साल के बाद लगेगा ब्याज, तो कितना लगेगा, दस परसेंट लगेगा कि नहीं लगेगा।
परंतु अब कितने महीने लग रहा है? सिर्फ छः महीने लग रहा है, सिर्फ छः महीने लग रहा है। क्लियर हो गया। तो यहाँ जो रेट होती है, मुझे बताओ जो दर होती है वो क्या होता है? हमेशा इसके पीछे लिखा होता है प्रतिवर्ष, मतलब जो रेट होती है वो कितना होता है दोस्तों? दस परसेंट कितना होता है प्रतिवर्ष होती है रेट। अब देखो अगर मैं छः महीने में भी दस परसेंट दे दूंगा, अगर मैं छः महीने में भी दस परसेंट दे दूंगा तो मैं तो लुट जाऊंगा। तो हर कोई क्या करे करेगा कि हाँ एक साल पैसा रखा तो लगभग छः महीने के बाद निकाल लिए करेगा, क्योंकि उसे छः महीने का दस परसेंट मिल जाएगा। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो होता क्या है कि जो रेट है वो कितनी है दोस्तों? साल की दस परसेंट है। पैसा जितना समय तक रहेगा उतनी ही रेट पर काम करता है। अब देखो एक साल तक रहा तो पूरा दस परसेंट लेगा, अब छः महीने रहा ना तो आपको रेट भी क्या लिखनी पड़ेगी, आपको सिक्स मंथ की लिखनी पड़ेगी, छः महीने की रेट लिखनी पड़ेगी। तो एक साल की दस परसेंट है तो छः महीने की कितनी होगी बताओ? छः महीने की सर पाँच परसेंट होगी। तो मतलब डेढ़ साल के बाद पैसा निकाल लूँगा, तो पहले एक साल का ब्याज लगा, फिर छः महीने बचे हैं तो छः महीने की ही रेट लगी, तो छः महीने की रेट कितनी लगी? पाँच परसेंट लगी। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो ये है बस एक्चुअली। और ब्याज की जो प्रोसेस है हमेशा साल साल पे चलती है। अगर लास्ट में अगर तीन महीने दो महीने हो, जैसे आप पर होते हैं यहाँ पर तीन महीने तो कितना हो जाता? ढाई परसेंट हो जाता। क्लियर हो गया कि नहीं? और अप्रोच क्या आपकी सेम, तो सौ से कितना हो गया दस, तो एक सौ दस हो गया यहाँ पर, और यहाँ पर पाँच परसेंट बढ़ा तो सौ से कितना पाँच परसेंट बढ़ गया, सौ का पाँच परसेंट पाँच, तो पाँच बन गए। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? बस इसकी रेशियो बना दो। रेशियो बनाई तो दस से कितना हो गया ग्यारह, और पाँच से काटा कितना आ गया बीस, पाँच से काटा कितना आ गया इक्कीस, तो ये कितना आ गया बीस से कितना आ गया इक्कीस आ गया। अब मल्टीप्लाई करते हैं, मल्टीप्लाई किए तो कितना आ गया दो सौ, मल्टीप्लाई किए ग्यारह कम ग्यारह, दो दो आ गया ग्यारह दूनी कितने होते हैं बाईस होते हैं ना, नहीं ग्यारह कम ग्यारह एक होते हैं बाईस, तो कितना आ गया दो सौ इकतीस हो गए। तो आपके मुताबिक जो प्रिंसिपल आ गया वो कितना आ गया दो सौ, और एक साल छः महीने के बाद अमाउंट कितना हो गया दो सौ इकतीस, और आपका जो चक्रवृद्धि ब्याज लगा वो कितना लगा इकतीस लगा, थर्टी वन लग गया। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? बस ऐसे करना है। अब देखो आपको किसका डाटा दिया, प्रिंसिपल का डाटा दिया, मतलब दो सौ का डाटा दिया, दो सौ का डाटा क्या दे दिया बोलो दो हज़ार दे दिया। तो एक का डाटा कितना आ जाएगा, एक का डाटा आ जाएगा दो हज़ार बट्टा कितना आ गया दो सौ, और इकतीस का डाटा पूछा तो मल्टीप्लाई बाय कर दिया इकतीस कर दिया, तो दो जीरो से दो जीरो कट गए, दो से एक कट गया, कितना आ गया दस, तो आपका जो चक्रवृद्धि ब्याज बनेगा वो बनेगा तीन सौ दस बनेगा। Option B is the right answer. Clear हो गया कि नहीं हो गया? देखो इस क्वेश्चन को भी हमने बड़ी कितने आसानी से कर लिया, मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको अच्छे से समझ आ जाए। अब करते हैं नेक्स्ट सवाल, करते हैं नेक्स्ट सवाल क्या बोल रहा है। देखो नेक्स्ट सवाल भी सिंपल है, आपके पास छः हज़ार रुपया है और हमसे पूछ रहा है कि टू ईयर बिल बिका, हाँ हमसे क्या पूछ रहा है कि छः हज़ार रुपये की राशि बन जाएगी, बन जाएगी तो हमेशा हमेशा क्या पूछा जाता है अमाउंट पूछा जाता है, बन जाएगी तो मतलब अमाउंट मतलब मिश्र धन वो आपसे जानना चाहता है। क्लियर हो गया। तो प्रिंसिपल कितना बताओ, प्रिंसिपल है सिक्स थाउजेंड अच्छा रेट कितनी है बताओ, रेट आपकी पाँच परसेंट। अच्छा टाइम कितना दिया आपके पास, दो साल दिया हुआ है, और आपसे क्या जानना चाहता, अमाउंट जानना चाहता हूँ। रेट और टाइम दिए तो टाइप वन का क्वेश्चन बन गया कि नहीं बन गया दोस्तों, बिल्कुल बन गया सर। तो प्रिंसिपल ही आ गया, इस पे पाँच परसेंट लगा, फिर कुछ पैसा बन गया, इस पे पाँच परसेंट लगा तो कुछ अमाउंट बन गया। तो सौ से कितना हो गया बोलो, एक सौ पाँच हो गया। यहाँ पर सौ से कितना हो गया बोलो, एक सौ पाँच हो गया। और पाँच से काटा कितना है बीस, पाँच से काटा कितना है इक्कीस, तो ये भी कितना होगा, रेशियो बनाई तो बीस से कितना हो गया इक्कीस, पाँच से कट रहे थे तो बीस से कितना हो गया इक्कीस, बीस से कितना हो गया इक्कीस, तो आपके पास मल्टीप्लाई किया तो कितना हो गया चार सौ, इसको मल्टीप्लाई किया तो चार सौ इकतालीस हो गया। तो आपका प्रिंसिपल कितना बना चार सौ और आपका अमाउंट कितना बना। आपके ना थर्टी तक के स्क्वायर याद होंगे तो ये क्वेश्चन बड़े फास्ट हो जाएंगे, अगर नहीं याद करोगे तो फिर तो लंबा ही जाना है, तो नेचुरल है। देखो आपसे सीधा सीधा अमाउंट ही पूछ रहा, मतलब चार सौ इकतालीस का डाटा जानना चाहता आपसे, और आपको किसका डाटा दे दिया, चार सौ का डाटा दे दिया। तो चार सौ का डाटा क्या दे दिया बोलो, छः हज़ार दे दिया। तो एक का डाटा कितना आ जाएगा बोलो, छः हज़ार बटा कितना आ गया चार सौ आ गया, और मल्टीप्लाई कितने कर दिया चार सौ इकतालीस, दो जीरो से दो जीरो, चार से काटा कितना आ गया पंद्रह, और पंद्रह कम कितना आता है पाँच, एक साठ, एक छः, कितना पता नहीं, मैंने जल्दी जल्दी मल्टीप्लाई कर दिया तो मेरा आया छः हज़ार छः सौ पंद्रह आया। आप अपने हिसाब से मल्टीप्लाई कर देना, तो इसका जो सही आंसर आएगा वो कितना आएगा, option D is the right answer. Clear हो गया कि नहीं हो गया? तो ये क्वेश्चन भी आपको पेपर में आ सकता है। देखो अगला क्वेश्चन ना जानबूझ के मैं ये क्वेश्चन लेके आया हूँ ना, मैक्सिमम ना सारे सोचते हैं बड़ा टफ क्वेश्चन है, बड़ा टफ क्वेश्चन है, और आज मैं आपको सिखाऊंगा कि ये क्वेश्चन बहुत ईजी है। कैसे देखते हैं। देखो क्या बोला हुआ है कि if the difference between the simple interest and the compound interest, जिस क्वेश्चन में याद रखना, जिस क्वेश्चन में सिंपल इंटरेस्ट और compound interest का जिक्र किया होगा साथ में, अब देखो साथ में जिक्र किया ना, यदि पाँच परसेंट की दी गई राशि में दो वर्ष के साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के बीच का अंतर की बात कर रहा है, अंतर क्या आ गई, न्यूमेरिकल वैल्यू आ गई छः आ गई, तो बोला राशि क्या है। तो मतलब यहाँ पर आपको जब भी जिस क्वेश्चन में सिंपल और compound interest का साथ में जिक्र किया होगा तो आपने इसको हमेशा compound interest तरीके से ही सॉल्व करना है। देखो कैसे, देखो प्रिंसिपल आपको निकालना, प्रिंसिपल नहीं पता है मुझे। अच्छा रेट दी हुई है, हाँ सर रेट दी हुई है, पाँच परसेंट दी हुई है। अच्छा टाइम दिया, हाँ सर टाइम दिया, दो साल दिया हुआ है। क्या सिंपल इंटरेस्ट दिया है, नहीं सर नहीं दिया। था compound interest दिया, नहीं दिया है। और compound interest क्या होगा, चक्रवृद्धि ब्याज हमेशा ज़्यादा ही होता है सिंपल इंटरेस्ट से, वो कितना ज़्यादा बोलो, वो छः ज़्यादा है, मतलब छः का अंतर है तो छः ज़्यादा, ये हमें दिया हुआ है। तो मुझे बताओ जब रेट और टाइम उसने दे दिया तो ये क्वेश्चन किसका बन गया बोलो, टाइप वन का बन गया कि नहीं बन गया। जब भी इन दोनों का भी जिक्र होगा तो भी रेट और टाइम दिए होंगे तो ये क्वेश्चन किसका होगा, हमेशा टाइप वन का ही क्वेश्चन होगा। तो चलो आइए टाइप वन लगाते हैं। तो बस चलो टाइप वन लगाते हैं। तो आपके पास कुछ पैसा है, उस पर कितना लगा, पाँच परसेंट लगा। आपके पास कुछ पैसा उस पर फिर से दो साल का पाँच परसेंट लगा। तो चलो बनाते हैं। तो सौ से कितना हो गया बोलो, एक सौ पाँच हो गया।
तो ये भी सौ से कितना हो गया बोलो, एक सौ पाँच हो गया। तो रेशियो बनाई तो वही आ गया, बीस से कितना आ गया, इक्कीस आ गया। और ये भी कितना आ गया, काटा तो बीस से कितना आ गया बोलो, इक्कीस आ गया। अब मल्टीप्लाई किया तो बीस से कितना हो गया, इक्कीस, बीस से कितना हो गया इक्कीस, और मल्टीप्लाई किया तो कितना हो गया बोलो चार सौ, इसको मल्टीप्लाई किया तो चार सौ इकतालीस है। तो ये आपके मुताबिक क्या आ जाता है, मतलब बोलो प्रिंसिपल आ जाता है। ये आपके मुताबिक क्या आ जाता है दोस्तों, अमाउंट आ जाता है, मतलब देखा जाए तो अमाउंट ही आ गया, मतलब compound interest का। और इनका अंतर करूँ तो कितना आ रहा है, इकतालीस क्या आ रहा है आपके पास अमाउंट क्या होता है जो घर को पैसा ले जाए। तो आपके मुताबिक compound interest कितना आ गया, फोर्टी वन आ गया। देखो compound interest आ गया। अब आपको क्या निकालना है, सिंपल इंटरेस्ट निकालना। तो सिंपल इंटरेस्ट निकालना बड़ा ईजी होता है। तो देखो यहाँ पर जो भी प्रिंसिपल कितना आ गया, चार सौ आ गया, और चार सौ से निकाला तो compound interest कितना आ गया, फोर्टी वन आ गया। तो सिंपल इंटरेस्ट बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। प्रिंसिपल तो पता लग ही गया आपको चार सौ है, तो चार सौ का पाँच परसेंट बटा कितने सौ, और मल्टीप्लाई बाय कितना टू कर दो। फार्मूला लगा दिया ना सिंपल इंटरेस्ट का मैंने। सिंपल दो जीरो से दो जीरो काटी, फाइव टू जा टेन, टेन फोर जा कितना तो फोर्टी होते हैं। तो आपका सिंपल इंटरेस्ट कितना आ गया दोस्तों, फोर्टी आ गया। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो बस बन गई बात। जब भी आपको रेट और टाइम दिए होंगे और सिंपल इंटरेस्ट compound interest का साथ में जिक्र किया होगा तो हमेशा compound interest वाला लगाना, पहले compound interest निकाल लेना। तो आपका जो प्रिंसिपल है वो कितना चार सौ, तो आपका compound interest कितना फोर्टी वन है, तो आपका सिंपल इंटरेस्ट कितना आ गया, फोर्टी आ गया। तो हमें एग्जामर ने किसका डाटा दिया, हमें अंतर का डाटा दिया। तो आपके मुताबिक compound interest सिंपल इंटरेस्ट से कितना ज़्यादा है भाई, एक ज़्यादा है कि नहीं? अच्छा एक का डाटा क्या दे दिया, सिक्स दे दिया। और हमसे किसका डाटा पूछा जा रहा है, हमसे प्रिंसिपल का डाटा पूछा जा रहा है, चार सौ का डाटा पूछा जा रहा है। तो मल्टीप्लाई बाय के कर दो, चार सौ कर दो, तो प्रिंसिपल कितना आ जाएगा, चौबीस सौ आ जाएगा। मतलब option B is the right answer. Clear हो गया कि नहीं हो गया? मतलब आपने जब रेट और टाइम दे दिए फिर तो डाटा जो मर्जी दिया बस कंपैरिजन करना है, फिर जो पूछे उससे मल्टीप्लाई करना, आपका आंसर आना ही आना है। बड़े आसान तरीके से मैंने इसको समझा दिया। अभी करते हैं आज के दिन का लास्ट सवाल करते हैं, और कल हम पार्ट टू में मिलेंगे आपको, जिसमें हम करेंगे हाफ ईयरली, क्वार्टरली, मतलब छः माही तीन माही के क्वेश्चन करेंगे, प्लस टाइप टू के क्वेश्चन करेंगे compound interest के। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो आज के दिन का लास्ट क्वेश्चन लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। हमें difference between same to same question है, compound interest और सिंपल इंटरेस्ट का डिफरेंस दिया हुआ है। कितना दिया हुआ बताओ, फोर्टी एट दिया हुआ है। आपको रेट दी हुई है सर, बिल्कुल दी हुई है। आपके पास टाइम दिया हुआ, हाँ सर बिल्कुल दिया हुआ है। ठीक है, तो आपको प्रिंसिपल निकालना है, रेट दे दी है ट्वेंटी परसेंट और टाइम दे दिया आपके पास दो साल, और आपको अंतर दे दिया compound interest minus simple interest का जो अंतर है वो कितना दे दिया, फोर्टी एट दे दिया। रेट और टाइम दोनों दिए हैं, तो क्वेश्चन किसका बन गया बोलो, क्वेश्चन बन गया टाइप वन का। टाइप वन का क्वेश्चन बन गया तो कुछ पैसा होगा, उसमें बीस परसेंट लग रहा होगा, कुछ पैसा बना होगा, उसमें फिर से बीस परसेंट लग रहा होगा, कुछ पैसा बन गया। तो सौ से कितना हो गया बोलो, एक सौ बीस हो गया। सौ से कितना हो गया बोलो, एक सौ बीस हो गया।
रेशियो बनाई, जीरो से जीरो काटा, दो से काटा कितना आ गया पाँच, दो से काटा कितना आ गया छः, पाँच रेशियो छः, जीरो से जीरो काटा, पाँच रेशियो कितना आ गया दोस्तों छः आ गया। क्लियर हो गया। हमेशा पहले compound interest निकालना, तो पाँच से कितना हो गया छः, पाँच से कितना हो गया छः, मल्टीप्लाई किए कितना आ गया पच्चीस, मल्टीप्लाई किए कितना आ गया छत्तीस, तो आपके मुताबिक प्रिंसिपल कितना आ गया पच्चीस, आपके मुताबिक अमाउंट कितना आ गया compound interest छत्तीस, और आपके मुताबिक compound interest कितना आ गया दोस्तों ग्यारह आ गया। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। पर आपको सिंपल इंटरेस्ट निकालना, लो जी प्रिंसिपल तो पच्चीस आ गया, तो सिंपल इंटरेस्ट निकालते हैं बीस पर, और दो बटा कितना आ गया सौ आ गया। बीस से काटा कितना आ गया पाँच, पाँच से काटा कितना आ गया पाँच, और पाँच दूनी कितना होता है दस, तो सिंपल इंटरेस्ट कितना आ गया दस आ गया। तो इन दोनों में अंतर कितने का आया बोलो एक का आया। एक की वैल्यू कितनी है फोर्टी एट है, और आपसे प्रिंसिपल पूछा हुआ तो प्रिंसिपल कितना ट्वेंटी फाइव है, तो ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया, ट्वेंटी फाइव एट जा टू हंड्रेड ट्वेंटी आ गया, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड तो डाला, तो आपके मुताबिक जो प्रिंसिपल होगा वो कितना होगा बारह सौ होगा। तो इसका जो सही आंसर आया वो आया option B is the right answer. Clear हुआ कि नहीं हुआ। अगर आपको मेरा काम पसंद आया है और आपको ये अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और सब्सक्राइब करना ना भूलना, ताकि आने वाली नोटिफिकेशन को आप मिस ना कर सकें। जय माता दी।